नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। देखिए स्टडी फॉर civil services के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए। देखिए ये हमारा S S daily quiz channel है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
नमस्कार, मैं ओम द्विवेदी, स्वागत करता हूं आपका स्टडी फॉर civil services में, जिसमें आज हम यूपीपीसीएस और आरओ के कुछ साइंस के क्वेश्चंस देखेंगे। और शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि स्टडी फॉर civil services के कई फ्री और पेड कोर्सेज यूट्यूब और टेलीग्राम पर मौजूद हैं, जिन्हें आप इस लिंक के थ्रू और इन दो नंबर्स पर कॉल करके ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से विज्ञान की किस शाखा के अंदर शिलालेख संबंधी ज्ञान का अध्ययन किया जाता है? कार्टोग्राफी, एपिग्राफी, इकोलॉजी या फिर जियोलॉजी। तो आंसर है इसका एपिग्राफी के अंदर हम शिलालेख संबंधी ज्ञान का अध्ययन करते हैं। ठीक है, अगला देखें, निम्नलिखित में से कौन सा द्रव यंत्र द्रव की सन्यता मापता है? आपका वेंचुरीमीटर, विस्कोमीटर, पायरोमीटर या फिर स्पेक्ट्रोमीटर। तो आंसर है इसका विस्कोमीटर है, जो ये आपकी द्रव की सन्यता को मापता है, विस्कोसिटी को मांग, विस्कोसिटी को मापता है। ठीक है, अगला देखें, निम्नलिखित में से कौन सा न्यूटन की गति विषयक प्रथम नियम का उदाहरण है? हथौड़े को, हत्ते को कसने के लिए हम क्या करते हैं, जमीन पर मारते हैं। ठीक है, तो ये वाला फर्स्ट लॉ का एग्जाम्पल है। ठीक है, क्योंकि इनर्शिया ऑफ रेस्ट पर होता है वो, और हम जब मारते हैं तो मोशन में आकर अंदर घुस जाता है। ठीक है, उसके अलावा दूसरा देखिए, ग्लास पर रखे गत्ते को अचानक हटा देने पर उस पर रखा सिक्का है जो वो ग्लास में गिर जाता है, ये भी फर्स्ट लॉ का एग्जाम्पल है। ठीक, तो दो आंसर हो जाएगा सी। निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण संवेग संरक्षण के सिद्धांत का, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम का एग्जाम्पल है? देखिए, रॉकेट को के ऊपर जाने का सिद्धांत है जो ये वाला इसी कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम का है, और बंदूक से गोली चलाने पर चलाने वाले को जो धक्का लगता है वो भी है। ठीक है, तो दोनों ही है इसी के एग्जाम्पल है, आंसर सी हो जाएगा इसका। अगला देखिए, निम्नलिखित में गुरुत्व त्वरण से संबंधित कौन सा कथन सत्य है? पृथ्वी के केंद्र पर गुरुत्व त्वरण का मान अधिकतम होता है, केंद्र पर बोल रहे हैं, ठीक है, अधिकतम नहीं होता, शून्य होता है। ठीक है, तो ये गलत हो गया। पृथ्वी की घूर्णन गति बढ़ने पर गुरुत्वीय त्वरण कैसा हो जाता है? घट जाता है, ना कि बढ़ जाता है। ठीक है, गलत हो गया, आंसर डी हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति में व्यक्ति भारहीनता का अनुभव करता है? पृथ्वी की परिक्रमा कर रहे व्यक्ति उपग्रह से भारहीनता का अनुभव करते हैं। ठीक, ये सही है। उसके बाद लिफ्ट टूटने पर नीचे की ओर गिर रहा व्यक्ति भारहीनता का अनुभव करता है, ये पार्ट भी आपका सही है। ठीक है, दोनों ही सही है, सी आंसर।
अगला देखें, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? यदि लिफ्ट ऊपर की ओर जाती है तो प्रतीत भार वास्तविक भार से कम होता है, ठीक, तो ये गलत है क्योंकि जब ऊपर की ओर जा रही है तो अधिक होगा, यहाँ पर कम लिखा हुआ है, ठीक है, अधिक होगा, तो ये गलत हो गया। और यदि लिफ्ट नीचे की ओर जाती है तो प्रतीत भार वास्तविक भार, भार से यहाँ पर अधिक लिखा है, जबकि यहाँ पर कम होना चाहिए, ठीक है, तो दोनों ही गलत हो गए, आंसर डी हो जाएगा। अगला देखें, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? उपग्रह की कक्षीय चाल उसके द्रव्यमान पर निर्भर कर, द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करती है। जो आपका ऑर्बिटल स्पीड होती है आपके सैटेलाइट की, वो मास पे डिपेंड नहीं होती है, ठीक है, ये एक फैक्ट है, याद रखिएगा, तो ये गलत हो गया। और दूसरा देखिए, उपग्रह पृथ्वी तल से जितना दूर होगा उतना चाल उसके अधिक होती है, ठीक है, अधिक नहीं होती, उतना उसके चाल उसके कम होती है होगी, ठीक है, तो ये दोनों ही यहाँ पर भी गलत हो गए, तो आंसर हो गया डी। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? देखिए, रडार के द्वारा रेडियो तरंगों की सहायता से आकाशगामी वायुयान की स्थिति और दूरी, स्थिति और दूरी का पता लगाया जा सकता है रडार के द्वारा, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। और मेसर का उपयोग अंतरिक्ष तथा समुद्र में संदेश में संप्रेषण में जटिल ऑपरेशन कैंसर की चिकित्सा हेतु होता है, ठीक है, मेसर का उपयोग एक तो आपका अंतरिक्ष तथा समुद्र में संदेश, संदेश से संप्रेषण में, और दूसरा जो कठिन ऑपरेशन है उनमें दोनों में होता है इसका यूज, ठीक, तो ये दोनों स्टेटमेंट आपके सही हैं, आंसर हो जाएगा सी। अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? जब कोई वस्तु ऊंचाई से मुक्त रूप से गिराई जाती है तो वस्तु का वेग द्रव्यमान के कारण बढ़ता है, तो द्रव्यमान के कारण नहीं बढ़ता है, गुरुत्वीय त्वरण के कारण, आपका जो ग्रेविटी है उसके कारण होता है, ठीक है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के कारण, ठीक है, तो ये यहाँ पर द्रव्यमान नहीं होना चाहिए, तो ये गलत हो गया, ठीक है। और विषुवत वृत्त मतलब इक्वेटर पर आपका जो gravity sorry acceleration due to gravity है, जो इक्वेटर पर आपका जो गुरुत्वीय त्वरण है वो अधिकतम नहीं होता, वो निम्नतम होता है, मिनिमम होता है, ठीक है, ठीक है, तो इसलिए ये वाला स्टेटमेंट भी आपका गलत हो जाएगा, दोनों स्टेटमेंट गलत हो जाएंगे, डी आंसर। अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? आपतन कोण का वह मान जिसके लिए अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री होता है उसे क्रांतीय कोण कहते हैं, उसे क्रिटिकल एंगल कहते हैं, ठीक है, तो ये वाला पार्ट सही है। और दूसरा देखिए, प्रकाश के परावर्तन के कारण, ठीक है, सूर्यास्त के बाद और सूर्यास्त के कुछ समय पूर्व सूर्य दिखाई देता है, वो परावर्तन के कारण नहीं दिखाई देता बल्कि अपवर्तन के कारण, अपवर्तन के कारण, ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पर परावर्तन की वजह से ये गलत हो जाएगा, पहला वाला यहाँ पर सही है, आंसर हो जाएगा ए।
निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए होना अनिवार्य है? प्रकाशीय किरणें सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही हैं, ठीक, सही है। और आपतन कोण क्रांतीय कोण से बड़ा होना चाहिए, दोनों पार्ट इसके सही हैं, आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी। अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? पानी का बुलबुला अवतल लेंस की तरह दिखाई देता है, परंतु यह उत्तल लेंस की तरह व्यवहार करता है, ठीक है, गलत लिखा हुआ है। उत्तल लेंस की तरह दिखाई देता है और व्यवहार कैसा करता है? अवतल लेंस की तरह, उल्टा लिखा हुआ है, ठीक है, ये गलत हो गया। किसी सामान्य व्यक्ति के आंख की फोकस दूरी कितनी होती है? लगभग 17 से 22 मिलीमीटर के बीच होती है, ठीक है, ये वाला पार्ट सही है, तो आंसर हो गया यहाँ पर बी। अगला देखें, जरा दृष्टि दोष से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? वृद्धावस्था में आंख की समंजन क्षमता में कमी होने से व्यक्ति ना तो दूर की वस्तु स्पष्टता देख पाता है और ना ही पास की वस्तु देख पाता है, ठीक है, तो ये वाला स्टेटमेंट है जो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। दूसरा देखिए, उपयुक्त क्षमता वाले उत्तल लेंस जो होते हैं उनको उपयोग में लाकर इस दोष का निवारण किया जा सकता है। कौन सा? उत्तल लेंस। ये वाला गलत हो गया क्योंकि उचित क्षमता वाले जो बाईफोकल होते हैं, ठीक है, क्योंकि पास का दूर का दोनों का नहीं दिख रहा, तो बाईफोकल लेंस यूज कीजिए, ठीक है, इसकी सहायता से इस रोग को कम किया जा सकता है, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा इसका ए। अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? निकट दृष्टि दोष का कारण अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी का बहुत अधिक बढ़ जाना या नेत्र के गोलाक का छोटा हो जाना है, आई बॉल का छोटा हो जाना है, ठीक है, तो ये देखिए गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा? क्योंकि दूर दृष्टि दोष का ये कारण है, ना कि निकट दृष्टि दोष का, ठीक है, इसलिए ये गलत हो गया। और उचित क्षमता वाले अवतल लेंस को प्रयुक्त करके निकट दृष्टि दोष का निवारण किया जा सकता है, ये पार्ट सही है, तो आंसर हो जाएगा इसका बी। अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? माध्यम जितना सघन होगा, जितना डेंस होगा, ठीक है, प्रकाश की चाल उतनी ही कम होगी, ठीक, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। और निर्वात में मतलब जो वैक्यूम है उसमें आपका प्रकाश की चाल मैक्सिमम होती है, ये भी सही। और एक माध्यम से दूसरे माध्यम में संचरण के दौरान, ठीक है, ट्रांसमिशन के दौरान प्रकाश की जो आवृत्ति है वो अपरिवर्तित रहती है, ये पार्ट भी सही है, ठीक है, तीनों सही है, आंसर डी। अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? कोलाइडल कण प्रकाश किरणों को फैला देते हैं जिसे टिंडल प्रभाव कहा जाता है, ठीक है, सही स्टेटमेंट है। और कोलाइडल कणों को छान कर पृथक नहीं किया जा सकता है, लेकिन कोलाइडल कणों को पृथक्करण स्कंदन द्वारा, ठीक है, स्कंदन के माध्यम से इनको अलग किया जाता है, फिल्ट्रेशन से इसको अलग किया जा सकता है, ये वाला पार्ट सही है, आंसर हो जाएगा इसका सी।
अगला देखें, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? बेंजीन हेक्साक्लोराइड को गैमेक्सिन कहते हैं, इसका उपयोग कीटनाशक के रूप में होता है, ठीक, सही स्टेटमेंट है। और पायरीन है जो, इसका उपयोग बिजली में लगी आग बुझाने के कारण, बिजली से जो आग लग जाती है उसके कारण उसमें क्या यूज करते हैं, पायरीन, ठीक। तो दोनों पार्ट सही है, सी आंसर। अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? वे वसाएँ जिनकी वसीय अम्ल श्रृंखलाओं में एक अथवा एक से अधिक कार्बन द्विबंध, मतलब ये सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड फैट्स के बारे में है, तो इसमें कह रहे हैं कि वो फैट्स जिसमें डबल बॉन्ड्स होते हैं, जो कार्बन के एक या एक से ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं फैटी एसिड्स में, उनको हम सैचुरेटेड फैट्स कहते हैं, है ना, संतृप्त वसा कहते हैं। तो ये वाला गलत हो जाएगा क्योंकि इसको अनसैचुरेटेड फैट्स कहते हैं, ठीक है, अनसैचुरेटेड फैट, ठीक है। और जो अनसैचुरेटेड फैट्स होते हैं वो आपके मछलियों में पाई जाने वाली वसा होती है, तो ये वाला पार्ट है जो ये सही है। आंसर हो जाएगा यहाँ पर ओनली टू। अगला देखें, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ सिगरेट के धुएँ में उपस्थित होता है? बेंजीन, फिनाइल, एनिलीन या फिर एस्टर। तो आंसर है इसका एनिलीन, ठीक, सी आंसर। अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? देखिए, लोहे का शुद्ध रूप जो औद्योगिक कार्यों में प्रयोग होता है वो पिग आयरन कहलाता है और इसमें कार्बन की मात्रा अत्यधिक कम होती है, तो ये पिग आयरन नहीं कहलाता, उसे पिटवा लोहा कहते हैं। क्या कहते हैं? पिटवा लोहा, ठीक है, पिटवा लोहा। और आपका जो आयरन से कार्बन की मात्रा बढ़ाकर ज़्यादा कठोर इस्पात निर्माण किया जाता है, सामान्यतः दो फीसदी से अधिक नहीं होता, ठीक। तो ये वाला पार्ट है जो ये सही है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर ओनली टू, ठीक, पहला वाला गलत है। अगला देखें, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? सिल्वर आयोडाइड का प्रयोग फोटोक्रोमेटिक ग्लास बनाने में किया जाता है, ठीक है। तो फोटोक्रोमेटिक ग्लास के लिए आपका सिल्वर आयोडाइड नहीं होता, सिल्वर क्लोराइड होता है, क्लोराइड, ठीक है। तो ये गलत हो गया। और सिल्वर ब्रोमाइड होता है, इसको फोटोग्राफी के लिए यूज होते हैं, ये सही है, तो आंसर हो जाएगा बी। अगला देखें, मतदान के समय उंगली में जो निशान लगाने के लिए स्याही यूज होती है उसका वो किस यौगिक की बनी होती है? सिल्वर आयोडाइड की, सिल्वर नाइट्रेट, सिल्वर ब्रोमाइड या सिल्वर क्लोराइड की। तो आंसर है सिल्वर नाइट्रेट की बनी होती है, बी आंसर। अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? प्लेटिनम का उपयोग प्रयोगशाला में इलेक्ट्रोडों, मिश्र धातु और आभूषणों आदि निर्माण में बनाया जाता है, किया जाता है, ठीक है, ठीक है। और मर्क्यूरिक क्लोराइड है जो, इसका निर्माण आपका सिंदूर निर्माण के लिए किया जाता है, तो ये वाला गलत हो गया क्योंकि मर्क्यूरिक क्लोराइड नहीं, मर्क्यूरिक सल्फाइड, ठीक है, सल्फाइड।
ठीक है, तो ये वाला गलत हो जाएगा, पहला सही है, ए आंसर है। अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन का उपयोग फोम और प्लास्टिक के निर्माण में किया जाता है, सही है। और जिंक ऑक्साइड को सफेद थोथा भी कहते हैं, ये वाला गलत हो जाएगा क्योंकि जिंक ऑक्साइड नहीं, जिंक आपका सल्फेट है, ठीक है, सल्फेट, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा इसका ओनली वन ए आंसर। अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? जिंक सल्फाइड का उपयोग चूहा विष के रूप में किया जाता है, गलत हो गया, जिंक सल्फाइड नहीं है, यह है आपका जिंक फॉस्फाइड, ठीक है, फॉस्फाइड, ठीक है, तो ये गलत हो गया। दूसरा, लिथोपोन का उपयोग है जो वो रंगाई से संबंधित कार्यों में किया जाता है, ये पार्ट बिल्कुल सही है। लिथोपोन है जो वो किसका मिक्सचर होता है? बेरियम सल्फेट का और जिंक सल्फाइड का, ठीक है, जिंक सल्फाइड और बेरियम सल्फेट का मिक्सचर होता है लिथोपोन, ठीक है, तो रंगाई में यूज होता है, ये पार्ट सही है। और सिल्वर आयोडाइड का उपयोग कृत्रिम वर्षा के लिए किया जाता है, ये पार्ट भी सही है। तो दूसरा और तीसरा यहाँ सही हो जाएगा, तो बी आंसर। अगला देखें, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? पारे का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क सिनेबार है, ठीक है, और पारे का मिश्र धातु अमलगम कहलाता है, ये भी सही है। और पारे को क्विक सिल्वर के नाम से भी जाना जाता है, ये भी सही है, ठीक, तो डी आंसर। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? सफेद फॉस्फेट मोम जैसा ठोस अपारदर्शी पदार्थ होता है, यह जल में अविलेय और जहरीला होता है, ठीक, सही है। और सफेद फॉस्फेट है जो वो अंधेरे में प्रकाश उत्पन्न करता है, ये पार्ट भी सही है, ठीक, तो आंसर हो जाएगा इसका सी, दोनों सही हैं। अगला देखिए, रेड फास्फोरस के बारे में कथन है। रेड फास्फोरस है जो वो आपका इनसॉल्युबल है और ये ना तो जहरीला होता है और ना ही अंधेरे में चमकता है, ठीक, सही है। और रेड फास्फोरस का उपयोग आपका माचिस बनाने में यूज होता है, ठीक, तो ये वाला पार्ट भी सही, दोनों यहाँ पर यूज सही है, सी आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? देखिए, नाइट्रोजन का उपयोग इंसेक्टिसाइड्स और रोडेंटिसाइड के रूप में किया जाता है, तो ये वाला आपका गलत हो जाएगा क्योंकि नाइट्रोजन का नहीं, वहां पर फॉस्फीन का उपयोग होता है, ठीक है, फॉस्फीन का, ठीक है। और कृत्रिम गर्भाधान के लिए प्रयुक्त होने वाला जो वीर्य है, ठीक है, उसको तरल नाइट्रोजन में रखा जाता है, ये वाला जो पार्ट है ये आपका सही है, तो आंसर हो जाएगा इसका बी। अगला देखिए, कार्बन से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? जैसे जैसे गहराई कम होती है कोयले में कार्बन का प्रतिशत कम और गुणवत्ता है जो वो खराब हो जाती है, ठीक, सही है। और पिट, पीट कोयला है जो वो सामान्यतः 50% से भी कम कार्बन होता है उसमें, ये भी सही है। और एंथ्रासाइट कोयला सर्वाधिक गहराई से प्राप्त होने वाला और उच्च कार्बन है ना, एंथ्रासाइट, फिर बिटुमिनस, फिर लिग्नाइट और फिर पीट, ठीक है, ये इनका कैटेगराइजेशन है इसमें कार्बन परसेंटेज के हिसाब से, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी।
अगला देखें, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है। देखिए, थोरियम को आशा धातु भी कहा जाता है, तो ये गलत हो गया क्योंकि थोरियम को नहीं यूरेनियम को कहा जाता है, ठीक है। और विद्युत उपकरण में जो आपका फ्यूज होता है उसका तार है जो काय का बना होता है, लेड का और टिन का, बिल्कुल सही है। और प्लूटोनियम एक हैवी रेडियो एक्टिव मेटल है, ठीक है, तो ये भी सही है, दोनों सही है यहाँ पर, आंसर टू एंड थ्री। अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है। देखिए, आतिशबाजी के दौरान हरा रंग है जो वो स्ट्रॉन, देखिए हरा रंग और एक आपका चटक लाल रंग, ठीक है, चटक लाल होता है वो स्ट्रॉन्शियम के कारण होता है और हरा रंग है जो आपका वो आपका बेरियम के कारण होता है, ठीक है। तो ये दोनों क्या इंटरचेंज कर दिए गए हैं, इसलिए ये दोनों ही गलत हैं, आंसर हो जाएगा डी। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है। आपका जो ऑक्सीटोसिन है वो आपका जो मिल्क रिलीज होता है मैमरी ग्लैंड से उससे संबंधित है, ठीक है। और मेलाटोनिन है वो निद्रा का नियंत्रण, कंट्रोल ऑफ स्लीप, ठीक है। और इंसुलिन आपका रक्त शर्करा का नियंत्रण, तीनों ही सही है, डी आंसर हो जाएगा। अगला देखें, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है। सोडियम 24 आपका रक्त वितुकम ब्लड डिसऑर्डर के लिए यूज होता है, फॉस्फोरस 32 रक्त कैंसर का उपचार और 74 आर्सेनिक 74 है जो वो ट्यूमर की पहचान के लिए, ठीक है। तीनों कई बार पूछे जाते हैं, आप याद रखिएगा इनको सभी को, आंसर डी हो जाएगा। अगला देखें, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है। प्याज के कटने पर आंखों में आंसू है जो वो सल्फेनिक एसिड के कारण आता है, ठीक है, ये अलग से पूछा गया था एक बार, सल्फेनिक एसिड, ठीक है, बिल्कुल सही है। और उसके बाद लहसुन की गंध का कारण सल्फर यौगिक की उपस्थिति होती है, ये भी सही है। और कीटों में श्वसन वातक तंत्र है जो श्वसन है जो वो वातक तंत्र के द्वारा होता है, ठीक है। इंसेक्ट्स में जो रेस्पिरेशन होता है वो किसके थ्रू होता है, रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स के थ्रू, ठीक, तो ये पार्ट भी सही है, तो डी आंसर। अगला देखें, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। देखिए, आपका श्वसन का नियंत्रण मस्तिष्क के मेडुला ऑब्लंगेटा वाले पार्ट से होता है, ठीक है, और एंजाइम है जो वो मूलतः प्रोटीन्स होते हैं, दोनों ही सही हैं, सी आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है। पादप जीवाश्म का जो अध्ययन होता है उसको पैलियोन्टोबॉटनी कहते हैं, पेलियोबॉटनी, ठीक है। और वनस्पति फूलों का अध्ययन होता है वो एंथोलॉजी, और मस्तिष्क की क्रियाशीलता है जो वो फ्रोनोलॉजी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये तीनों ही सही हो गए, आंसर हो जाएगा डी। अगला देखें, निम्नलिखित रोगों और उनके कवकों में से कौन सा ही सुमेलित है। एस्परगिलस रुग्णता है जो वो एस्परगिलस फ्यूमिगेटस, ठीक है, ये आपको याद रखने हैं, बिल्कुल सही है। हिस्टोप्लाज्मता है जो वो हिस्टोप्लाज्मा कैप्सुलेटम, ठीक, और क्रिप्टोकाकस्ता है जो वो आपका क्रिप्टोकॉकस नियोफॉर्मेस, ठीक है। तो ये इनके जो आ, कवक हैं इनके नाम भी कुछ कुछ इंपॉर्टेंट वाले हैं वो आप याद रखिए, ठीक है। तो ये भी सही है, तीनों सही हैं, तो डी आंसर, ठीक है, याद रखिएगा इनको, इसलिए इसमें गलत नहीं किए गए हैं ताकि याद करने में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है, डी आंसर।
अगला देखें, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? कपास की खेती के लिए काली मिट्टी का यूज किया जाता है, बिल्कुल सही। टिक्का रोग आपका काय से संबंधित है? मूंगफली से संबंधित है, बिल्कुल सही। और उसके बाद आपका सोयाबीन है जो ये, इसमें सबसे ज़्यादा प्रोटीन, अंडे से भी ज़्यादा प्रोटीन होता है सोयाबीन में, ठीक है, तो ये भी सही है। आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी। अगला देखें, प्रोकैरियोटिक सेल्स और यूकैरियोटिक सेल्स से संबंधित है, तो you prokaryotic है जो ये आपकी सेमी डेवलप्ड होती हैं, बिल्कुल सही है, और यूकैरियोटिक होती हैं उसमें रियल न्यूक्लियस होता है, ये भी सही है, ठीक है, तो सी आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? देखिए डीएनए में शर्करा क्या होता है? राइबोस होता है, तो ये गलत हो गया, राइबोस नहीं होता, डीऑक्सीराइबोस होता है, ठीक है, डीऑक्सीराइबोस, ठीक है। और डीएनए में यूरेसिल नामक बेस होता है, तो ये पार्ट है जो ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि ये दोनों ही हैं जो ये आरएनए के बारे में है, ठीक है, ठीक है, दोनों ही आरएनए के बारे में सही है। और अगर बेस की बात करते हैं यहाँ पर, तो देखिए जो आपके आरएनए होता है उसमें, सॉरी जो आपका डीएनए होता है उसमें क्या होता है, ए आपका एडेनिन, टी थाइमिन और सी मतलब साइटोसिन और जी मतलब गुआनिन, ठीक है। अब जो आपका आरएनए है उसमें ये आपका थाइमिन है जो इसको हट रिप्लेस करके यूरेसिल बेस आ जाता है, ठीक है, ये आपका आरएनए में होता है ऐसा, जबकि यहाँ पे डीएनए के लिए कह रहे हैं, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा, दोनों ही गलत है, डी आंसर। अगला देखें, निम्नलिखित में से कौन सा कथन उपकला ऊतक मतलब एपिथेलियल टिश्यूज के बारे में सही है? जो एपिथेलियल टिश्यूज हैं वो जंतु की बाहरी, भीतरी या स्वतंत्र सतहों पर पाए जाते हैं, बिल्कुल सही, ठीक है। त्वचा का जो बाहरी सतह है उसमें आपका एपिथेलियल टिश्यू होता है, ये एग्जाम्पल हो गया, ये भी सही, सी आंसर हो जाएगा। अगला देखें, इन निम्नलिखित में से कौन जो है एमिटोसिस के उदाहरण है? जीवाणु है, नील हरित शैवाल मतलब ब्लू ग्रीन एल्गी और अमीबा, तीनों ही एमिटोसिस के उदाहरण हैं, तो आंसर हो जाएगा इसका डी। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन समसूत्री यानी कि मिटोसिस के बारे में सही है? देखिए यह केवल जनन अंग कोशिकाओं में होते हैं और ये विभाजन दो चरणों में संपूर्ण होते हैं। देखिए ये दोनों ही कथन है जो वो आपके मिटोसिस के नहीं मायोसिस के बारे में सही है, मतलब अर्धसूत्री के बारे में सही है, अर्धसूत्री के, ठीक है, अर्धसूत्री के बारे में ये दोनों स्टेटमेंट है जो वो सही है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर दोनों गलत, तो यहाँ जबकि क्योंकि ये समसूत्री के लिए लिखे गए हैं, ठीक है, तो दोनों गलत हो गए, तो डी हो गया। अगला देखें, निम्नलिखित कोशिकांग और उनके खोजकर्ता हैं जो उनमें से कौन सही सुमेलित है? कोशिका भित्ति है जो वो रॉबर्ट हुक, और राइबोसोम पैलेड और केंद्रक मतलब न्यूक्लियस है जो वो रॉबर्ट ब्राउन ने खोजा, बिल्कुल सही है, तीनों ही सही है, याद रखिएगा, डी आंसर। अगला देखिए, निम्नलिखित पाचक रस जो डाइजेस्टिव जूसेस होते हैं और आपके एंजाइम्स होते हैं, ठीक है, किस जूस में क्या एंजाइम, तो लार में आपका अमाइलेस होता है, ठीक है, ठीक है, गैस्ट्रिक जूस में आपका पेप्सिन होता है, ठीक है, और आपका जो पैंक्रियाटिक जूस है उसमें ट्रिप्सिन भी होता है, ठीक, तो ये तीनों ही यहाँ पर सही है, तो डी आंसर।
अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? मूत्र का रंग हल्का पीला उस, उसमें उपस्थित वर्णक यूक्रोम होता है एक, है ना, यूक्रोम पिगमेंट होता है यूक्रोम, ठीक है, उसके कारण होता है, सही है। और मानव मूत्र अम्लीय होता है और इसका पीएच मान कितना होता है? छः होता है, ठीक है, तो सात से कम है तो मतलब अम्लीय होगा, ये भी सही है, ठीक, तो सी आंसर। अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? देखिए, संपूर्ण शरीर के विभिन्न अंगों से हृदय की ओर अशुद्ध रक्त को लाने वाली, ठीक है, अशुद्ध रक्त को लाने वाली वाहिनियों को क्या कहते हैं? वेन्स कहते हैं। यहाँ धमनियां लिखा है, मतलब यहाँ आर्टरीज लिखा हुआ है और कहते हैं इसको वेन्स, ठीक है। और हृदय से शुद्ध रक्त को शरीर के विभिन्न अंगों में ले जाने वाली वाहिनियों को क्या कहते हैं? शिराएं। ये भी गलत हो गया क्योंकि ये यहाँ पर होगा आपका आर्टरीज, ठीक है, दोनों ही गलत है, डी आंसर। अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? डब्ल्यूबीसी का जीवन काल है जो वो कितना होता है? 24 से 30 घंटे होता है, ठीक, सही है। और डब्ल्यूबीसी का सामान्य से कम होना ल्यूकोपीन होता है और सामान्य से ज़्यादा होना ल्यूकेमिया होता है, ठीक है, तो दोनों तीनों ही सही है, डी आंसर हो जाएगा। अभी आप वीडियो को पॉज कीजिए और अपना स्कोर हमें कमेंट्स के माध्यम से बताएं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन दबाएं। जल्दी मिलेंगे अगली टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।